हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विकास है और आप STUDY ZONE EDUCATION का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो में बात करेंगे आज के दिन भर के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में। तो ध्यान से देखिएगा इस पूरे वीडियो को। और अगर दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें current affairs पूछी जाती है, तो आप सबसे पहले current affairs देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर मैं डेली आपको current affairs पढ़ाता हूँ, बहुत कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बहुत सी जानकारी हम हासिल करते हैं। तो ये सभी जानकारियाँ आपके आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होंगी। स्टार्ट करते हैं आज की करंट अफेयर अपने पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस देश ने कोविड नाइन्टीन के कारण वर्ष 2021 में होने वाले एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग समिट को रद्द कर दिया है। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन की जो बैठक थी, जो समिट था 2021 में, उसको कौन से देश ने रद्द किया है? तो उसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड में होने वाली थी ये बैठक। इस बैठक का आयोजन होने वाला था न्यूजीलैंड में साल 2021 में। न्यूजीलैंड का, अ, जो है ऑकलैंड में जो है इसका आयोजन किया जाना था। लेकिन जैसे कि आप सभी को पता है कि पूरी दुनिया इस वक्त काफ़ी परेशान चल रही है कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो न्यूजीलैंड का ये मानना है कि आने वाले टाइम में कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी ज़्यादा जो है दिक्कतें होने वाली है और ये बीमारी काफ़ी लंबा चलने वाली है। तो इसीलिए जो है उसने पहले ही 2021 वाला जो समिट था उसको रद्द करने का फैसला किया है। हालांकि ये जो समिट है ये वर्चुअली जो है आयोजित किया जाएगा, यानी कि जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है ना, उस तरीके से मतलब ये समिट आयोजित होगा। जो इसकी बैठक वहाँ पर होने वाली थी ऑकलैंड में, अब वो नहीं होगी। Okay, Asia Pacific economic cooperation की अगर हम बात करते हैं, जिसको एपिक भी हम बोल देते हैं, तो इसका जो, इसकी जो स्थापना थी वो 1989 में हुई थी और इसका मुख्यालय सिंगापुर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा कि इंडियन ओवरसीज़ बैंक के एमडी और सीईओ कौन थे जो हाल ही में रिटायर हो गए। कौन थे इंडियन ओवरसीज़ बैंक के एमडी और सीईओ जो अभी रिटायर हुए हैं? तो उसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि Karnam Shekhar. Karnam Shekhar Indian Overseas Bank के एमडी और सीईओ थे। अभी रिसेंटली ये रिटायर हो चुके हैं। 1 अप्रैल 2019 को देना बैंक और विजया बैंक का जब बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय हो गया था तो उसके बाद इनको इंडियन ओवरसीज़ बैंक भेज दिया गया था। हालांकि स्टार्टिंग में ये विशेष कार्य अधिकारी के तौर पे इंडियन ओवरसीज़ बैंक में तैनात हुए थे, लेकिन उसके बाद इनका प्रमोशन हुआ और ये एमडी और सीईओ बन गए इंडियन ओवरसीज़ बैंक के। अगर हम इंडियन ओवरसीज़ बैंक की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 10 फरवरी 1937 को हुई थी और इसका मुख्यालय चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा कि जुलाई 2020 में किस देश के पूर्व क्रिकेटर, अ, एवर्टन वीक्स का निधन हो गया है। अ, एवर्टन वीक्स जो है वो कौन से देश के क्रिकेटर थे जिनका अभी रिसेंटली निधन हो गया है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वाला, यानी कि वेस्ट इंडीज़। वेस्ट इंडीज़ के बहुत फेमस क्रिकेटर थे ये। 95 साल की आयु में जो है इनका अभी रिसेंटली न-, निधन हो गया है। नाम है इनका एवर्टन वीक्स। तो ये यहाँ से ध्यान रखिएगा, यहाँ पर तीन नाम मैंने लिखे हैं, एक है एवर्टन वीक्स, एक है क्लाइड वॉक, अ, वॉलकट एक है फ्रैंक वॉरेल। तो ये तीन नाम हैं, ये वेस्ट इंडीज़ के बहुत फेमस क्रिकेटर हैं। इन तीनों क्रिकेटरों को थ्री डब्लू की जो थ्री डब्लू जो है बोला जाता है, ठीक है, थ्री डब्लू जो है इनको बोला जाता है। ये तीनों ने जो है एक साथ डेब्यू किया था 1948 में वेस्ट इंडीज़ के टेस्ट में, टेस्ट मैच में, ठीक है, वेस्ट इंडीज़ की तरफ से मतलब। तो आ, ये जो है बहुत फेमस क्रिकेटर हुए, कई रिकॉर्ड इन लोगों ने मिल के बनाए। तो अभी रिसेंटली इसमें से एवर्टन वीक्स का निधन हो गया। ये जो थ्री डब्ल्यू हैं, जो तीन खिलाड़ी थे, इन तीनों में से लास्ट जो है ये एवर्टन वीक्स ही थे, ठीक है। एवर्टन वीक्स के नाम टेस्ट क्रिकेट में लगातार पाँच शतक जड़ने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी दर्ज है। इन्होंने ये कमाल 1948 में ही इंग्लैंड और भारत के खिलाफ मैच में किया था। ओके, टेस्ट मैचों में, मतलब भारत और इंग्लैंड के खिलाफ जो मैच हुए थे वेस्ट इंडीज़ के, उसमें जो है इन्होंने लगातार पाँच शतक जो है जड़ने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। तो ये आप यहाँ से याद रख सकते हैं, आ, याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा कि हाल ही में लॉन्च पुस्तक future of higher education nine mega trends, ये एक आ, बुक है जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है। इस बुक के राइटर कौन है हमें ये बताना है। तो इसका सही आंसर है बी पट्टभी राम, ठीक है, बी पट्टभी राम, ये सीए हैं और अभी जो है इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। ये बुक का नाम आप याद रख सकते हैं, मैंने ग्रीन कलर का ये इसीलिए कर दिया है कि अगर आपसे मान लीजिए क्वेश्चन रिवर्स में पूछा जाता है, रिवर्स का मतलब क्या है, क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप से, जैसे कि आपसे जैसे मैंने ये बनाया ना कि ये बुक किसने लिखी है, तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये बी पट्टी राम ने अभी रिसेंटली कौन सी बुक लिखी है जो कि हाँ, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने लॉन्च की है, तो बुक का नाम क्वेश्चन, क्योंकि एग्जामिनर के दिमाग में कौन सी चीज़ चलती है वो क्वेश्चन कहीं से भी बना सकता है, तो आप ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते हो कि नहीं ये क्वेश्चन तो गलत, काफ़ी कठिन पूछ लिया या कुछ भी, ऐसा नहीं कर सकते हो आप। तो आने हमने ये देखा है कि अगर मैं जो एग्ज़ाम होते रहते हैं तो मैं उसमें से देखता हूँ कि खासकर current affairs से मेरा फोकस रहता है, तो मैं उसमें देखता हूँ कैसे क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं, पेपर वगैरह चेक करता हूँ, तो उसमें एक चीज़ सामने निकल के आती है कि current affairs के जो क्वेश्चन पहले जो पूछे जाते थे उससे हट के अब चीज़ें पूछी जाती हैं। अब मतलब जो है एक आ, होता ना कि पहले एक परंपरा थी कि क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा सीधे सीधे, जैसे थोड़ी देर के लिए वर्ल्ड कप के लिए पूछ लिया कि ये वर्ल्ड कप किसने जीता। पहले क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते थे कि मान लो मैं थोड़ी देर एग्जाम के लिए बता दूँ, एग्जाम्पल के लिए बता दूँ, मान लो 2020 का वर्ल्ड कप किसने जीता, हालांकि 2020 में वर्ल्ड कप नहीं हुआ लेकिन मान लिया हमने क्रिकेट वर्ल्ड कप 2020 में किसने जीता, ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए बन गया हमारा, ठीक है। तो इस सीधे सीधे क्वेश्चन अब नहीं पूछा जाता, अब क्या पूछा जाता है कि किसको हरा कर जीता है, ये क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि आपको डिटेल में पता होना चाहिए। वो जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि वो जो सिंगल लाइन वाला जो सिस्टम था वो अब पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है, आपको डिटेल जानकारी होना चाहिए। आप में से कई लोग अभी ऐसे हैं जो लोग सिंगल लाइन पढ़ना पसंद करते हैं। अब चाहूँ तो मैं भी उस तरीके से पढ़ा सकता हूँ, क्योंकि मैं देखता हूँ कि व्यूज़ मेरे उतने ही रहते हैं। अगर मैं सिंगल लाइन में मतलब अगर डिटेल में ना लिख के भी पढ़ाऊँ तो भी बात उतनी होती है, लेकिन फिर भी मैं डेली डिटेल लिखता हूँ, चार चार पाँच पाँच घंटे जो है पूरा रिसर्च करके पूरी एक वीडियो तैयार करता हूँ, इसलिए क्योंकि आप पॉइंट याद रखें। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप देखते हैं, मुझ पर भरोसा करते हैं, तो सभी चीज़ें जो है एक एक पॉइंट आपको याद होना चाहिए। आ, सब कुछ जहाँ पर इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो मैं आपको बताता चलता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर याद रखिएगा, तो इसका मतलब आपको वो याद रखनी चाहिए, ठीक है। तो आप फिलहाल में ये बुक का नाम यहाँ से ज़रूर याद रखिएगा और इसके राइटर का नाम आप याद रख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँचवा है कि निम्नलिखित में से किसे कोविड नाइन्टीन महामारी को रोकने के उनके प्रयासों के लिए कार्नेगी कॉरपोरेशन ऑफ न्यूयॉर्क ने 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स की सूची में शामिल किया है। तो यहाँ पर तीन नाम दिए गए हैं और चौथा जो है बी और सी है। तो यहाँ पर बी और सी दोनों ही सही है यहाँ पर, यानी कि प्रोफेसर राज सेट्टी और सिद्धार्थ मुखर्जी, इन दोनों को ही अभी रिसेंटली 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स की सूची में शामिल किया गया है। तो ये आपको यहाँ से ध्यान होना चाहिए, याद रखिएगा। कौन थे ये मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ सिद्धार्थ मुखर्जी के बारे में। तो ये जो है इन्होंने पुलित्जर पुरस्कार जीता है और ये एक कैंसर विशेषज्ञ हैं, भारतीय अमेरिकी मूल के हैं ये। इसी तरीके से अगर हम बात करें राज सेट्टी की, तो ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर हैं। ये क्वेश्चन यहाँ पर टोटल अड़तीस प्रवासियों को शामिल किया गया है, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा ही हुआ है ना कि ट्वेंटी ट्वेंटी ग्रेट इमिग्रेंट्स, ठीक है, जो मतलब महान प्रवासी हैं जिन्होंने कोविड नाइन्टीन के लिए काम किया है, तो उनकी ये सूची है। तो टोटल अड़तीस लोग हैं। तो अब यहाँ पर मैंने अड़तीस के अड़तीस लोग क्यों का नाम क्यों नहीं लिखे, क्योंकि अड़तीस में से सिर्फ दो लोग हैं जो भारतीय अमेरिकी मूल के हैं, तो हमको बस वही पता होना चाहिए, ठीक है। और इन्हें ये पुरस्कार अमेरिकिया अमेरिका का जो स्वतंत्रता समारोह है उसके मद्देनज़र अमेरिकन फाउंडेशन के द्वारा जो है सम्मानित किया गया है ये, ठीक है। तो अमेरिकन जो फाउंडेशन है उसकी तरफ से ये सम्मानित ये अवार्ड दिया गया है, तो ये आप यहाँ से याद रख सकते हैं। फिलहाल मैं आपको क्या याद रखना है, इन दोनों का नाम याद रखिएगा, ठीक है, जिनको 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स के 38 लोगों की सूची में शामिल किया गया। दो लोग जो है इसमें भारतीय अमेरिकी मूल के हैं, बस आपको ये ध्यान होना चाहिए। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि जुलाई 2020 में राज्य विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष उपा रोकामलोवा का निधन हो गया। उपा रोकामलोवा ये कौन से राज्य विधानसभा के अध्यक्ष थे जिनका अभी रिसेंटली निधन हो गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि मिजोरम। मिजोरम विधानसभा के ये अध्यक्ष थे। 1984 से 1993 के बीच में ये तीन बार राज्य विधानसभा का चुनाव इन्होंने जीता था और 1990 में ये मिजोरम विधानसभा के अध्यक्ष बने थे। मिजोरम की राजधानी आइजोल है। अगर हम राज्यपाल की बात करते हैं तो पी एस श्रीधरन पिल्लई जो है वो मिजोरम के राज्यपाल हैं और मुख्यमंत्री हैं जोराम थंगा। तो ये आपको ध्यान रखना होगा।
क्वेश्चन नंबर सातवां है कि जुलाई 2020 में किस राज्य ने जूनियर वकीलों के लिए तीन हज़ार रुपये मानदेय देने की घोषणा की है? तो अभी रिसेंटली कौन सी सरकार ने तीन हज़ार रुपये मानदेय देने की घोषणा की है जूनियर वकीलों को? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी वाला, यानी कि तमिलनाडु। अभी रिसेंटली तमिलनाडु सरकार जो है एक नई स्कीम लेके आई है वकीलों के लिए, वकीलों के लिए। ये इस स्कीम के तहत दो साल तक प्रतिमाह जो है तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे वकीलों को। कोविड नाइन्टीन की वजह से सभी लोगों का धंधा चौपट हो चुका है, जो लोग अपना रोजगार करते थे, तो कई प्राइवेट वकील हैं जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और क्योंकि कोर्ट वगैरह सब बंद रहे तो उस चक्कर में काफ़ी दिक्कतें लोगों को हुई। तो अब जो है अगले उनकी जो मतलब जो वकील हैं उनकी आर्थिक स्थिति जो है से उनको बाहर निकालने के लिए तीन हज़ार रुपये प्रति माह जो है सहायता राशि तमिलनाडु सरकार की तरफ से दी जाएगी वकीलों को। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि तमिलनाडु सरकार वकीलों के लिए एडवोकेट वेलफेयर योजना लागू कर रही है। अभी तक इस योजना के तहत अगर किसी वकील की मौत हो जाती है तो उसके परिवार को सात लाख रुपए दिए जाते हैं। तो अब इसी योजना में जो है एक चीज़ और जोड़ी गई है, वो ये है कि अगले दो सालों तक हर वकील को प्रतिमाह तीन हज़ार रुपये मानदेय दिया जाएगा। तीन हज़ार रुपये उनको आप पेंशन बोल सकते हो, वो दिया जाएगा, ठीक है, दो साल तक। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है, मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी हैं, राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठवां कि जुलाई 2020 में किस देश के प्रधानमंत्री एडवर्ड फिलिप ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? एडवर्ड फिलिप जो है वो फ्रांस के प्रधानमंत्री थे और अभी रिसेंटली इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। फ्रांस में कोविड नाइन्टीन का प्रकोप कुछ ज़्यादा ही जो है आ, हो रहा है, तो इसकी वजह से जो इमैनुअल मैक्रोन की जो सरकार है आ, ये ये चाहते हैं जो यहाँ के राष्ट्रपति हैं फ्रांस के, क्योंकि चुनाव होने वाले हैं कुछ टाइम बाद, तो इनका ये मतलब इन ये ये चाहते हैं कि लोगों के सामने जो है हमारी छवि कुछ अच्छी बने। तो इसीलिए जो है यहाँ पर कहा जा रहा है कि मंत्रिमंडल में इनका जो प्रधानमंत्री है, जो मतलब इनके मंत्रिमंडल है, उसको चेंज किया जाएगा। तो इसी वजह से जो है इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। अब फ्रांस के नए प्रधानमंत्री होंगे ताकि लोगों के सामने एक अच्छी छवि बने सरकार की, नया मंत्रिमंडल होगा तो नए जोश के साथ काम करने के लिए मतलब लोगों को जो है दिखाया जाएगा कि हमने चेंजेस किए हैं, ठीक है। तो अब फ़िलहाल में आप एडवर्ड फिलिप का नाम याद रखिएगा, फ्रांस के प्रधानमंत्री थे ये, जिन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है, मुद्रा है यहाँ की यूरो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है हमारा कि जुलाई 2020 में Cholamandalam MS general insurance का नया एमडी किसे नियुक्त किया गया है? Cholamandalam MS general insurance का नया एमडी अभी रिसेंटली किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि बी सूर्य नारायण को। मैंने इस यहाँ पर डिटेल में इनके बारे में कुछ नहीं लिखा है क्योंकि हमको जब एग्जाम में क्वेश्चन बन के आता है तो सीधे इसी तरीके से बन के आ जाता है नई नियुक्ति का। तो फिलहाल में आप याद रखिएगा कि Cholamandalam MS general insurance के जो एमडी बने हैं अभी रिसेंटली वो बी सूर्य नारायण बने हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर दसवां है कि जुलाई 2020 में किस राज्य सरकार ने भूमिहीन किसानों को कृषि लोन देने के लिए बलराम योजना की शुरुआत की है? कहीं कहीं पर ये बलरामा भी लिखा हुआ है ना, बात वही है, आप याद रखिएगा। बलरामा इंग्लिश में बोल देते हैं, जैसे कृष्ण को कृष्णा बोल दिया उसी तरीके से, ठीक है। तो ये बलराम जो योजना है वो अभी रिसेंटली भूमिहीन किसानों के लिए उड़ीसा सरकार की योजना है ये। तो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। इसके तहत सरकार कोरोना वायरस के कारण कठिनाइयों का सामना कर रहे करीब सात लाख भूमिहीन किसानों को एक हज़ार चालीस करोड़ रुपए का कर्ज देगी। अभी तक जो भी कृषि लोन होता है वो सिर्फ उन लोगों को मिलता है जिनके पास कृषि भूमि होती है। जो भूमिहीन किसान है, जिनके पास भूमि नहीं है, उनको जो है ये लोन नहीं मिलता है। लेकिन ये जो बलराम योजना है ये ऐसे लोगों को योजना, लोन देने का काम करेगी जिन किसानों के पास भूमि अपनी नहीं है। ओके, उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है, राज्यपाल गणेशी लाल हैं, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस शहर में 10 जुलाई से पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया जाएगा। सो पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ ये दिल्ली सरकार की योजना है। नई दिल्ली में जो है ये योजना चलाई जाएगी, नई दिल्ली में ये अभियान शुरू किया जाएगा। इसके तहत दिल्ली सरकार 10 जुलाई से अट्ठाईस, सॉरी, 26 जुलाई तक जो है वृक्षारोपण करेगी पूरी दिल्ली में। सरकार का ये लक्ष्य है दिल्ली सरकार का कि 2021 तक हम 350 वर्ग किलोमीटर को हरा भरा बना दें, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने teaching setup mobile master ji विकसित की है? Teaching setup mobile master ji ये आईआईटी कानपुर के जो है कानपुर ने विकसित किया है। सो ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। ये जो सेटअप है इसमें स्मार्टफोन का उपयोग करते हुए जो शिक्षक हैं वो अपने लेक्चर या फिर जो निर्देश हैं वो रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे जिस तरीके का स्टैंड है तो ये मोबाइल मास्टर जी है, तो मतलब इस पे जो है इसके द्वारा बच मतलब जो टीचर हैं वो ऑनलाइन क्लासेस को मतलब मोबाइल लगा के इस पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो वो काफ़ी अच्छी तरीके से मतलब जो है इस, इस ये स्टैंड रिकॉर्ड कर पाएगा हर एंगल से, ठीक है। तो आप याद रख सकते हैं आईआईटी कानपुर ने जो है ये टीचिंग सेटअप बनाया है जिसका नाम रखा गया है मोबाइल मास्टर जी। अब बात करते हैं आपके लिए कल के वाले प्रश्न की। इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट करके बताना था और आप में से मैक्सिमम लोगों ने इसका आंसर हमेशा की तरह बिल्कुल सही दिया था। तो मैंने आपसे पूछा था कि निम्नलिखित में से किस राज्य में कोरोना वायरस संक्रमण को पूरी तरह समाप्त करने के लिए किल कोरोना अभियान शुरू किया गया। किल कोरोना अभियान ये मध्य प्रदेश सरकार का एक योजना है, ये अभियान, ठीक है, जिसके द्वारा कोविड नाइन्टीन के जो मरीज़ हैं घर घर जाकर जो है मतलब सर्वेक्षण करके कोविड नाइन्टीन के साथ साथ जो और बीमारियों से ग्रसित लोग हैं उनका डेटा एकत्रित किया जा रहा है, ठीक है। मध्य प्रदेश में ये अभियान चलाया गया।
अब आपके लिए आज के प्रश्न की बात करते हैं। इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट करके बताइए मुझे। आपके लिए आज का प्रश्न है कि 2020 में वायुसेना ने ऊंचे और दूरदराज के गांवों से गंभीर संक्रामक रोगियों को बाहर निकालने के लिए अर्पित नाम का एक सिस्टम विकसित किया है। आपको अर्पित में आर का मतलब बताना है और अर्पित में ए आर पी आई टी, इनमें से आपको हर वर्ड का अगर मतलब पता होगा तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। काफ़ी अच्छी बात हो जाएगी ये। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको इस वीडियो में कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो बेफिक्र होकर मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। याद रखिए वो पढ़ाई पढ़ाई नहीं होती है जिसमें कोई कन्फ्यूज़न हो, तो कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। आप पूछ सकते हैं कोई भी अगर चीज़ आपको समझ में ना आई हो। करंट अफेयर में कई ऐसी चीज़ें आ जाती हैं जो हमें पता नहीं होती हैं, तो आप ऐसा नहीं कि अरे हमको सब हंसेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। आप बेफिक्र होकर मुझसे पूछे, जो है पूछ सकते हैं। मैं बहुत सिंपल भाषा में आपको वो चीज़ समझा दूंगा। Thank you so much.